दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों आज अपना टॉपिक है million of ton salt free of cost. ये समंदर के किनारों में पड़ा हुआ है, इंडिया के किनारों जो समंदर है और जो Pakistan के एरिया में समंदर है, उन किनारों पे अंदर जो बेट है, हज़ारों टन, मिलियन टन salt पड़ा हुआ है। कोई सिस्टम नहीं। रब पाक ने, अल्लाह तबारक व तआला ने हमें समंदर के किनारे Pakistan दिया है। इतने खरबा खरब खरबा मैदनियात है। मैंने बताया था कि मिलियंस ऑफ टन मछली पड़ी हुई है अंदर बेटों में, जो Pakistan के नज़दीक लगते हैं, कोई उठाने वाला नहीं है। तो अभी मैं आज बता रहा हूँ salt की। जनाब, salt हम जब समंदर का सफ़र शुरू किया तो हम डाम बंदर गए। वहाँ पहुँचे तो कश्ती किराए के लिए कोशिश की किराए की कश्ती मिल जाए, तो उन लोगों ने बताया कि आज जवार है तो कश छोटी कश्ती नहीं जाएगी। जवार तो आता है रात को बारह बजे Pakistan के एरिया में, और दिन को दो ढाई बजे जवार आता है, पानी ऊपर आता है। तो उन्होंने कहा था दो ढाई बजे वेस्ट की हवाएं बहुत तेज़ चल रही हैं और जवार भी दो ढाई बजे है और हमारा सफ़र भी वहीं वेस्ट की तरफ है, तो हम छोटे जो कश्तियाँ वाले वो नहीं चल पाएंगे, आप बेड़ा बड़ा कराओ। और छोटी कश्ती का तीन हज़ार किराया था और बड़े बेड़े का सोलह सोलह हज़ार। जनाब मजबूर थे, ज़ाहिर हम तैयार होके गए थे। दो मोटरसाइकिलें ली थी, पंद्रह दिन का राशन लिया था, खाने पीने का पानी लिया था, सामान्य लिए थे, ठीक है जनाब। तो वो सोलह हज़ार का बेड़ा कराया किराए पे, डाम बंदर बलोचिस्तान से। डाम बंदर पिचहत्तर किलोमीटर दूर है कराची से। जनाब बेड़े में हम बैठे, अब यकीन करो बेड़ा चल पड़ा, चलते चल बड़ी स्पीड से जा रहा था। हमने देखे, इतने देखे, इतनी मैदनियात देखी पड़ी हुई हैं, सांपों मरे हुए सांपों के अंबार देखे। सिप्पी जो है ना, ये सिप्पी छोटे छोटे ये डेकोरेशन पीस में भी कभी कभी लगाते हैं, पता नहीं किसी दवाओं में भी काम आवे। उनके जनाब उन किनारों पे छोटे छोटे बेटों पे, हम तो बहुत बड़े बेट पे जा रहे थे, किनारे पे वो सिप्पियाँ पड़ी हुई हैं, ठीक है। जब वहाँ हम बड़े बेट पे पहुँचे तो कल मैंने बताया कि मिलियंस ऑफ टन मछलियाँ मरी हुई पड़ी हुई है, जो काम आती हैं आपके आपके जो मुर्गी का फीड है उसके लिए, जी भर के वो फीड उससे बना सकते हो। जो आती है, जो फीड बनाते हैं अपना जानवरों के लिए, उसमें भी वो जनाब मरी हुई मछली वो जनाब इस्तेमाल होती है, मगर वहाँ से कोई उठाने वाला नहीं। वहाँ जनाब अली दो ढाई घंटे का सफ़र था, तीन या तीन घंटे वहाँ पहुँचे, चाय पी गर्मा गर्म, चार पाँच बज रहे थे। तो ज़ाहिर है मछली का पहला जनाब रिसर्च के जो हमारे सामने अंबार पड़े हुए थे, वो वहाँ जनाब अली मछलियाँ वो ना जो फिशरमैन में हमारे साथ थे वो पका के दे, दे रहे थे। जो ये ना रेत होती है वो, वो रेत को गर्म करके वो मछली पका के दे रहे थे, वो भी खाए और जनाब अली रात सो गए। सुबह को उठे, सुबह को मोटरसाइकिल उठाई एक, चले गए वो जनाब नॉर्थ की तरफ, जहाँ हम बैठे हुए थे वो ईस्ट था, ठीक है। तो जनाब शुरू हो गए चलते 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 तकरीबन तकरीबन दस पंद्रह मिनट चले तो हमने नमक के अंबार देखे, कम से कम पंद्रह बीस हज़ार एकड़ों में ये नमक ही नमक थे। कुदरत का एक निज़ाम है, वहाँ न कोई जिन है न इंसान है, पानी है, ऊपर आसमान है, नीचे समंदर का पानी है, आसमान का रंग भी ब्लू है, तो जनाब अली समंदर के पानी का भी कलर ब्लू है। तो इतना नमक पड़ा हुआ है टनों के हिसाब से, हज़ारों टन। जो कारोबारी हजरात में हम जो रिसर्च कर रहे हैं, जो हम हम खुद कर रहे हैं या कर रहे थे, लेदर की factory में जनाब वाले वो ली हमने दो फैक्ट्रियाँ, उस पर हमने काम किया, नुकसानात पे नुकसान उठा उठाए, कुछ फ़ायदे उठाए, उसके साथ क्रेप का काम भी शुरू किया, वो भी चलाया, वो भी चलाया। तो अगले इंशाल्लाह उसमें बताएंगे कि हम किस तरह क्रेप फार्म बनाया था घरों में, ठीक है ना। उसी पे भी दो ढाई करोड़ नुकसान किया हमने। अभी आज चल रही है ये बात नमक की कि Pakistan के समंदर में अंदर जो बेट है वहाँ मछलियाँ भी पड़ी हैं बेइंतहा, वहाँ नमक के अंबार लगे हुए हैं या मरे हुए सांपों के अंबार लगे हुए हैं किनारों पे। जैसे जवार आता है तो जवार आता है तो पानी आ जाता है, पानी से वो चीज़ें आ जाती हैं, मछलियाँ, मैदनियात, जानवर। जब पानी वापस चला जाता है तो जनाब वो वहाँ रह जाती हैं। इस तरह रहते रहते चलते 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 अंबार बन जाते हैं। तो यार खुदा ने Pakistan को समंदर के ऊपर बनाया है।
तो हम जो है ना वो मैदनियात जो मुफ्त में पड़ी हुई है वहाँ उस फ़ायदा नहीं उठा रहे। कोई अरबपति वहाँ बैठ के चलो कलेक्शन यूनिट लगाए, दो चार आदमी रखे, वहाँ पैकिंग सेंटर हो, सिर्फ वो नमक जो कच्चा है वो जनाब भरता जाए, बेड़े में अपना बेड़ा हो, अपना बेड़ा हो तो लाखों टन जनाब अली कराची में आके नमक का बहुत बड़ा सिस्टम के साथ factory लगा सकता है। अब आते हैं, कल से मैं बता रहा हूँ, कल बताया था मछली के बारे में, आज बता रहा हूँ नमक के बारे में। तो लाखों टन नमक पड़ा है, वो लेने वाला नहीं है। देखो मैं सिर्फ बातें नहीं कर रहा, मैं राइटर भी हूँ। ये केकड़े पे किताब लिखी है, केकड़े की किताब देखो, ये ये केकड़े की किताब है, इसका ये बैक साइड है, ये देखो कितना मज़ेदार है। करेब भी पड़ा हुआ है, मछली भी पड़ी हुई है, ठीक है ना, समंदर भी है। ये किताब है, किताब मैंने लिखी है, देखो मैं बता भी रहा हूँ, दिखा भी रहा हूँ। जो कल मैंने करेब का बताया था, आ, तो, आ, वीडियो भरी थी एक वीडियो किताब मैं लेखक shamsuddin katpar, ये पूरी कहानी पूरी दुनिया आबाद की, किस तरह किस तरह फार्म लगाए वो सारे बता बताएंगे इंशाअल्लाह। तो अभी बता रहा हूँ जनाब जवार क्या होता है। ये मैंने पहले हाथ से लिखता था ये किताबें, फिर उनको जुल्दें चढ़ा के रखा, फिर किताब की सूरत में लिखा। ये देखो ये जवार, ये देखिए जरा, जब पानी आता है तो ये सारी चीज़ें भर जाती है, ये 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 पूरा पानी पानी होता है। हमने जो फार्म लगाया उसको जनाब आली, उसको जनाब आली ये हमने तो यहाँ आ, ना नालियाँ बनाई, नालियों के बाद जाली बनाई, पानी आया तो मुफ्त में पानी हमारे फार्मों में आता था। इस तरह इस तरह जनाब आली ये करेब ना छोटे छोटे सोरा करके रहते हैं, मैंने लिखा है वहाँ, ठीक है जनाब। जब पानी आया तो इस तरह पानी आता था, ये भरा हुआ है, ठीक है, ये भरे हुए हैं, ये यहाँ से पानी अंदर पाइपें लगी हुई है, सीमेंट के बड़े बड़े पाइपें। वो हमारे अस्सी जो फार्म बने हुए थे गाड़ों में, करेब के फार्म, वहाँ ये पानी आ रहा है मुफ्त में, क्योंकि पाँच फुट नीचे हमारे वो फार्म बने हुए हैं जनाब, तालाब बने हुए हैं अस्सी। ये आया पानी, मछली भी साथ है, वो खुराक भी साथ लेके आ रहा है करेब के लिए। ठीक दो ढाई बजे आता है, फिर जब वापस चला गया तो इस तरह ये फटता है, इस तरह ये वापस जा रहा है, देख रहा। ये उन दिनों में तस्वीरें खींच के रखी थी, वो तो यार ज़िंदगी में काम आएगी, इतना रिसर्च काम कर रहे हैं। मेरा उस्ताद बेचारा वहाँ बेचारा मर गया। ये देख, ये फिर हमने जनाब अली वहाँ अंडरग्राउंड सीमेंट के बड़े बड़े पाइप लगाए, मेहनत की। ये क्रेब है मरे हुए जो वहाँ पड़े हुए हैं बंदर में। तो इस तरह जवार आता है कि पानी ऊपर आया, फिर पानी वापस चला गया। आता है तो पानी भर जाता है, जाता है तो ये खाली हो जाते है, मैदान खाली हो जाते हैं टोटल। जैसे ये खाली है, ये खाली, ये खाली, ये भरा हुआ है, तो इसको कहते हैं जवार। तो मेरी छोटी सी काविश है, इसलिए बताता हूँ कि हमारे ऊपर जो बीती, हम जो रिसर्च के काम कर रहे थे वो उस्ताद के साथ मिलके, तो करोड़ा डॉलर खर्ची, किलो करोड़ा रुपया हमने खर्च भी किए लेदर पे, क्रेप पे। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज क्रेप के बहुत बड़े जनाब यूनिट चला रहे हैं लोग। वो उस्ताद मेरा बेचारा समंदरों में बेचारा उसको कैंसर हो गई, वो वहाँ फौत हो गया 2005 में शायद। तो दोस्तों, मेहनत एक अजीम काम है जो आपको कि, किसी का मोहताज नहीं करता, किसी की गुलामी नहीं करता। अल्लाह की गुलामी करो, मेहनत करो। बाकी दूसरी के factory में घुस के उनसे पूछो ये क्या बनाओगे, तो ज़ाहिर है वो अपना ना प्रॉफिट सही बताएगा, ना अपने नुकसान ना सही बताएगा, ना जो आप पूछ रहे हो आपको कोई नॉलेज नहीं है। मैं अगर कपड़े के सनत में घुस जाऊं factory में, उनसे पूछूं ये क्या है, वो जो बताएगा मैं पागलों की तरह, बुद्धों की तरह की बात सुनूंगा, वो आपको कन्वे करूंगा ये मैं गलत कर रहा हूँ क्योंकि मैंने नहीं किया है। ये वो काम है, ये वो काम है जो हमने किए हैं, ये वो काम है जो हमने रिसर्च किए हैं तीन साल। तो आज टॉपिक ये था कि यार million ton salt पड़ा हुआ है समंदर के पेटों में, कोई उठाने वाला नहीं है, कोई मालकी नहीं है, कोई investor नहीं है। मछलियाँ टनों के हिसाब से पड़ी हैं, salt टनों के हिसाब से पड़ी है। ठीक है जनाब अली, अभी सुबह का टाइम था, नाश्ता क्या है, चाय मिली है, तो आप भी अगर चाय नहीं मिली तो चाय पिए, गप्पे मारे। आ, मुझे दीजिए इजाज़त, खुदा हाफिज़।